जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, 20 अप्रैल 2023 को साल का पहला Surya Grahan लगने जा रहा है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि 20 अप्रैल का लगने वाला Surya Grahan का 12 राशियों पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है। ये Surya Grahan किन राशियों के लिए शुभ और लाभ प्रदान करने वाला रहेगा और किन राशियों के लिए ये सामान्य रहेगा और किन राशियों के लिए ये कष्टप्रद रहने वाला है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। साथ ही 20 अप्रैल का लगने वाला Surya Grahan किस समय और कहां-कहां दिखाई देगा, इसकी भी जानकारी दूंगी। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel world best magic को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, बैसाख अमावस्या के दिन साल का पहला Surya Grahan लगने जा रहा है, जो कि 20 अप्रैल 2023 दिन गुरुवार को लगेगा। इस Surya Grahan की शुरुआत 20 अप्रैल की सुबह सात बजकर पाँच मिनट पर हो जाएगी और ग्रहण का मध्यकाल सुबह नौ बजकर छियालीस मिनट पर होगा और इस Surya Grahan की समाप्ति 20 अप्रैल की दोपहर को बारह बजकर उनतीस मिनट पर होगी। इस Surya Grahan की कुल अवधि पाँच घंटा चौबीस मिनट की रहेगी। हालांकि ये Surya Grahan भारत में दिखाई नहीं देगा। ये Surya Grahan सिर्फ पूर्वी दक्षिणी Asia, Australia, Antarctica, New Zealand, Philippines, Indonesia, प्रशांत व हिंद महासागर में दिखाई देगा। क्योंकि ये Surya Grahan भारत में देखा नहीं जा सकेगा, इसीलिए इस Surya Grahan का सूतक काल भी भारत में मान्य नहीं होगा। आपको बता दें कि ग्रहण के समय सूर्य अपनी उच्च राशि मेष में रहेंगे, जहां उनके साथ बुध और राहु भी मौजूद रहेंगे। साथ ही इस ग्रहण के दो दिन बाद ही देवगुरु बृहस्पति राशि परिवर्तन करेंगे। ऐसे में ज्योतिष दृष्टि से साल का पहला Surya Grahan बेहद ही खास होने जा रहा है। ये Surya Grahan मेष राशि और अश्विनी नक्षत्र में घटने जा रहा है, इसीलिए इसका सबसे अधिक प्रभाव मेष राशि वाले जातकों व अश्विनी नक्षत्र में जन्मे जातकों पर ही होगा। उनके लिए ये Surya Grahan कष्टकारी रहने वाला है। दोस्तों, शास्त्रों में Surya Grahan का काफ़ी महत्व है। ग्रहण के समय हमारे आसपास की चीज़ें काफ़ी प्रभावित होती हैं। इसका असर 12 राशि वाले जातकों पर भी पड़ता है। वहीं कुछ राशियां ऐसी भी हैं जिनके लिए ये Surya Grahan बहुत ही शुभ है, लेकिन कुछ राशियों के लिए ये Surya Grahan अशुभ रहने वाला है। तो चलिए जानते हैं कि 12 राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। दोस्तों, ये Surya Grahan मेष राशि पर ही लगने जा रहा है, इसलिए इस Surya Grahan से जो राशि सबसे ज़्यादा प्रभावित होगी वह है मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए Surya Grahan परेशानी लेकर आया है।
आपको स्वास्थ्य और आर्थिक दिक्कतें हो सकती हैं। भाई बहन में मतभेद हो सकता है। आपको करियर में चुनौतियों का सामना भी करना पड़ सकता है। मानसिक कष्ट होने की भी संभावना है। आपको मानसिक पीड़ा के साथ साथ शारीरिक पीड़ा भी झेलनी पड़ सकती है। आपको अपनी नौकरी या व्यवसाय में भी काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। तो Surya grahan के बुरे प्रभाव से बचने के लिए आपको रोज हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। इससे आपके कष्ट दूर होंगे। दूसरी राशि है वृषभ राशि। दोस्तों, वृषभ राशि वालों के लिए ये Surya grahan काफ़ी शुभ रहेगा। आपके लिए आने वाला समय काफ़ी अच्छा होगा। आपको धन लाभ के योग भी बनेंगे। आपको कोई खुशखबरी भी मिल सकती है, लेकिन आपको थोड़ा शारीरिक कष्ट भी मिल सकता है। आपको ग्रहण के दुष्प्रभाव से बचने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा सूर्य के मंत्रों का जाप करना चाहिए। तीसरी राशि है मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों के लिए भी ये Surya grahan अच्छा रहने वाला है। आपके धन आय के रास्ते खुलेंगे। आपको नौकरी में प्रमोशन मिल सकता है। आपके सुखों में भी वृद्धि होगी। आपको अपने बड़ों का ध्यान रखना चाहिए। इसलिए आप Surya grahan के समाप्त होने के बाद दान दक्षिणा भी करें और गणेश जी की पूजा से आपको लाभ मिलेगा। चौथी राशि है कर्क राशि। दोस्तों, कर्क राशि के लिए यह वक्त सामान्य रहेगा। आपका आने वाला समय इम्तिहान भरा हो सकता है। आपके कुछ काम तो बनेंगे, वहीं कुछ कामों में उलझने भी बढ़ेंगी। आपको अपनी सेहत के प्रति सचेत रहना होगा। इस दौरान आपके संबंध भाई बहनों से बिगड़ सकते हैं। माता की सेहत का भी ध्यान रखें। दोस्तों, ग्रहण समाप्त होने के बाद आप किसी ज़रूरतमंद को भोजन अवश्य कराएं। अगली राशि है सिंह राशि। दोस्तों, सिंह राशि का स्वामी सूर्य है। ऐसे में सिंह राशि के जातकों के लिए साल का पहला Surya grahan शायद अनुकूल ना हो, लेकिन इस दौरान आपके चल रहे काम में नुकसान हो सकता है और आपको कई तरह के प्रतिकूल परिणामों का भी सामना करना पड़ सकता है। आपको धन हानि के योग भी बनेंगे और आपका क्रोध इस समय आपको किसी परेशानी में भी डाल सकता है। इसलिए आप आदित्य हृदय स्रोत का पाठ करें, इससे आपको लाभ मिलेगा। अगली राशि है कन्या राशि। कन्या राशि के जातकों के लिए भी ये Surya grahan अशुभ फल देने वाला रहेगा। ऐसे में मानसिक तनाव बढ़ेगा, निराशा और व्यापार तथा कार्य क्षेत्र में असफलता की भी संभावना हो सकती है। इसलिए आप अपनी वाणी पर थोड़ा संयम बनाकर रखें। आप किसी वाद विवाद का भी शिकार हो सकते हैं। ज़्यादा बातचीत करने से बचें, वरना आपकी ही हानि हो सकती है। अपनी सेहत का भी ध्यान रखें। आपको दुर्गा माता की उपासना से लाभ मिलेगा।
अगली राशि है तुला राशि। तुला राशि वालों के भाग्य में वृद्धि होगी। कोई खुशखबरी भी आपको मिल सकती है। इस समय धन लाभ भी होगा। आपके करियर में नया आसमान और कामयाबी को नई उड़ान मिलेगी। आपकी बुद्धि और मेहनत से आपको बहुत लाभ होगा। आप Surya Grahan समाप्त होने के बाद गेहूं, लाल फल, लाल कपड़ा आदि चीज़ों का दान करें, इससे आपको लाभ मिलेगा। अगली राशि है वृश्चिक राशि। दोस्तों, ये Surya Grahan वृश्चिक राशि के लिए सामान्य फल देगा। आपकी थोड़ी उलझनें बढ़ सकती हैं। आपको शारीरिक कष्ट भी झेलना पड़ सकता है, लेकिन आपके नौकरी व्यापार में आपको सामान्य फल प्राप्त होगा। इस समय आप कहीं भी अपना पैसा ना फंसाएं और किसी नए व्यवसाय के बारे में ना सोचें। इस समय आप कोई भी डिसीजन सोच समझ कर लें। इस समय आप महामृत्युंजय का जाप करेंगे तो आपको लाभ मिलेगा। अगली राशि है धनु राशि। धनु राशि वालों के परिवार में लड़ाई झगड़े हो सकते हैं। आपके बॉस से आपके संबंध बिगड़ सकते हैं या कोई पार्टनरशिप में बिजनेस है तो आपका पार्टनर आपको धोखा दे सकता है, इसलिए अपनी पैनी नज़र रखें। साथ ही अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें। आपको एक लोटे में हल्दी मिलाकर सूर्य को जल चढ़ाना चाहिए। अगली राशि है मकर राशि। मकर राशि वालों को फिजूल खर्च होने की संभावना है। आपको स्वास्थ्य के प्रति भी सचेत रहना चाहिए। आपके बने बनाए काम भी इस वक्त बिगड़ सकते हैं, इसलिए कहीं भी धन का निवेश करने से बचें। आपकी नौकरी में भी समस्या आ सकती है। किसी बीमारी से भी जूझना पड़ सकता है, इसलिए आप शिवलिंग पर रोज जल अर्पित करें, इससे आपको लाभ मिलेगा। अगली राशि है कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों के लिए आने वाला समय जिंदगी में कई अच्छे अवसर लेकर आया है। करियर में सफलता मिलेगी, लाभ होने की भी संभावना है, लेकिन मित्र से तनाव मिल सकता है। नौकरी में तरक्की मिलेगी। आप ओम नमः शिवाय का ज़्यादा से ज़्यादा जाप करें, इससे आपको लाभ मिलेगा। अगली राशि है मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए समय अनुकूल है। मान सम्मान में वृद्धि होगी, धन वैभव की प्राप्ति होगी तथा नौकरी में प्रमोशन मिल सकता है। आपके सुखों में वृद्धि होगी। बस आपको अपने घर के बड़े लोगों का ध्यान रखना है और आपको भगवान विष्णु जी के मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का ज़्यादा से ज़्यादा जाप करने से लाभ मिलेगा। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।